विनीता ने प्रतिवर्ष चार प्रतिशत की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर पाँच हजार रुपये तीन साल के लिए उधार दे दिए। तीन साल बाद विनीता द्वारा प्राप्त राशि कितनी होगी? पाँच हजार रुपये का चार परसेंट हम पहले चेक करेंगे कितना होता है, तो पाँच हजार का चार परसेंट पाँच हजार इंटू चार बाई सौ होता है, ये आप देखें तो दो सौ रुपये बन जाता है। दो सौ रुपये तीन साल तक सीधे सीधे ये मिलेंगे, जो कि हमारे साधारण ब्याज के बराबर होंगे। तो छह सौ रुपये आपको ये मिलेंगे ही मिलेंगे। तो पाँच हजार छह सौ कुछ रुपये होंगे, तो वो सिर्फ ऑप्शन बी में ही पॉसिबल है। तो आंसर ये आ गया, लेकिन आप पूरा कैलकुलेट इसे कैसे करेंगे? तो आप ये देखें कि ये पाँच हजार रुपये हैं हमारे पास, इनको हम तीन सालों में मिलने वाले पहले ब्याज पे देखेंगे तो दो सौ, दो सौ और दो सौ, ये जो मिलता है हर साल, ये चार परसेंट है पाँच हजार का, जो सीधा सीधा आपको पाँच हजार का मिलेगा। लेकिन जो पहली साल दो सौ रुपये आपको मिले हैं, इनका फिर आपको आगे चार परसेंट का ब्याज मिलेगा। दो सौ का चार परसेंट आठ रुपये होता है, यहाँ भी मिलेगा और यहाँ भी मिलेगा इस दो सौ का, क्योंकि ये पहली साल मिला है तो इस पे कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा पहले साल, लेकिन दूसरी साल पाँच हजार रुपये पे भी मिलेगा जो कि दो सौ रुपये है, और इन दो सौ रुपये का भी मिलेगा जो कि आठ रुपये है। लेकिन जब हम तीसरी साल में एंटर करेंगे तो यहाँ हमें इस पाँच हजार पे मिलेगा जो कि दो सौ रुपये है, इस दो सौ पे मिलेगा जो कि हम यहाँ आठ रुपये बोलेंगे, और इस दो सौ पे भी मिलेगा जो कि आठ रुपये होगा। अब इस आठ का चार परसेंट होता है बत्तीस पैसे, ये बत्तीस पैसे अलग से मिलेंगे। तो आप यहां देख पाएंगे कि दो सौ, चार सौ, छह सौ, जो कि हम स्टार्टिंग में ही बात कर चुके हैं, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस रुपये बत्तीस पैसे, तो चौबीस रुपये और बत्तीस पैसे उसमें और ऐड हो जाएंगे। तो आप ये देखें, ये हो गया छः सौ चौबीस रुपये बत्तीस पैसे, पाँच हज़ार के साथ एक्स्ट्रा मिलके ये टोटल पैसे इतने हो जाएंगे। तो इतनी आसानी से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं अगर आप इतना सरल तरीके से सीख रहे हैं और इसको फॉलो कर रहे हैं तो।